हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ एक बार फिर से आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज मैं आप सभी के लिए लाई हूँ खीर की रेसिपी। तो मैं अपनी रसोई में खीर बना रही थी और मैंने आज उसी की रेसिपी आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो लास्ट तक बने रहिएगा, पूरी वीडियो को देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। अभी मैं आपको दिखाऊंगी कि खीर मैं किस तरीके से बनाती हूँ। तो चलिए सबसे पहले दिखा देती हूँ मैं आपको सामान कि मैंने क्या-क्या डाला है खीर में। ये मैंने लिए हैं मखाने, ये मैंने थोड़े से ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, बादाम, किशमिश, खरबूजा और तरबूज की गिरी, और ये है थोड़े से पिस्ता। ये थोड़ी सी मैंने चिरौंजी ली है और एक कटोरी ली है मैंने चीनी। तो चलिए सबसे पहले चावल को भिगो कर रख देते हैं। ये मैंने एक कटोरी चावल लिए है, छोटी कटोरी है ये। तो सबसे पहले हम चावल को कम से कम आधा घंटे के लिए भिगो कर रख देंगे। ये देखिए, ये देसी चावल है, इनकी खीर बहुत ही टेस्टी बनती है। आप कभी भी बनाएं तो देसी चावल की ही खीर बनाएं, इनकी खीर बहुत ही चिकनी और बहुत ही अच्छी बनती है। आप बाकी चाहे जो भी चावल यूज कर सकते हैं। तो मैंने चावल भिगो कर रख दिए हैं। तो अब सबसे पहले हम अपने दूध को चढ़ा लेते हैं। ये मैंने आधा किलो दूध की खीर बना रही हूँ। तो सबसे पहले मैंने अपने दूध को भगोने में चढ़ा दिया है। अब जब दूध में अच्छे से उबाल आ जाएगा तो उसके बाद हम उसमें डालेंगे अपने चावल। देखिए दूध में उबाल आ गया है। अब गैस को सिम कर देंगे और इसमें डाल देंगे हम सबसे पहले अपने चावल। तो अब थोड़े थोड़े करके मैं अपने सारे चावल इसमें डाल दूंगी। अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर देंगे और गैस को बिल्कुल धीमा करके छोड़ देंगे। देखिए कम से कम खीर अच्छे से जब बनती है तो कम से कम आधा घंटा लगता है बनने में। तो मैं आधा घंटे तक खीर को पकाती हूँ, उसके बाद ही मेरी खीर तैयार होती है। अब जब तक हमारी खीर पक रही है तब तक हम अपने ड्राई फ्रूट्स को भून लेते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ फ्राई पैन ले लिया है, इसमें थोड़ा सा घी चढ़ा दूँगी और सबसे पहले भून लूँगी मैं अपने मखाने। मखाने को अच्छे से गोल्डन होने तक भून लेंगे और उन्हें निकाल लेंगे इसके बाद एक कटोरी में। फिर इसी फ्राई पैन में थोड़ी सी चिकनाई चढ़ाकर, थोड़ा सा देसी घी चढ़ाकर हम इसमें डाल देंगे अपने खरबूजे की गिरी और तरबूज की गिरी और इन्हें अच्छे से भून लेंगे। अभी देखिए हमारी गिरी भी भुन गई हैं, तो हमने किशमिश धो ली है। अब हम अपने पिस्ता और बादाम को भी काट लेंगे। ये देखिए मैंने पिस्ता और बादाम को बिल्कुल बारीक बारीक काट लिया है। इसके बाद मैं अपने मखाने को अदरक कूटने वाले इमाम जिस्ते में डालकर या फिर आपके पास बड़ा हो तो उसमें डालकर अच्छे से इस तरीके से देखिए दरदरा करके कूट लेंगे। अब ये हमारी खीर तैयार हो गई, तो इसमें डाल देंगे हम चीनी। ये देखिए खीर काफ़ी गाढ़ी हो गई है, तो चीनी डाल के हम अपनी गैस को बंद कर देंगे और चीनी को अच्छे से मेल्ट होने देंगे। जब चीनी मेल्ट हो जाएगी, अच्छे से मिक्स हो जाएगी, तो इसमें डाल देंगे हम अपने ड्राई फ्रूट्स।
सबसे पहले डाल दिए मैंने मखाने, उसके बाद मैंने किशमिश डाल दी है। ये मैंने खरबूजे तरबूज की गिरी डाल दी है। डाल दूँगी इसमें कटा हुआ गोला। मैंने गोला पहले ही काट कर रख लिया था। ये डाल दिया मैंने कटे हुए पिस्ता और बादाम और अच्छे से मिक्स कर दूँगी। ये देखिए, अभी हम इसमें डाल देंगे चिरौंजी। तो ये देखिए, मैंने डाल दी इसमें चिरौंजी। अभी हमारी खीर सर्व करने के लिए तैयार है। तो आप सभी भी ट्राई कीजिए एक बार ये रेसिपी। और आप सभी को मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। Thank you so much.